चुडैल लंच बॉक्स अब वक्त आ गया है इनके गुनाहों का सूथ समेथ इन्हें वापस लोटा देगा रात के अंधेरे में चुडैल पूजा मैडम के घर जाती है उस वक्त पूजा चेयर पर बैठ कर टेस्ट के क्वेश्चिन पेपर बना रही थी तभी पूजा को अपनी पीछे किसी के चलने की आहट महसूस होती है और वो पनट कर देखती है तो वहाँ एक परच्छाई होती है जुसे देखकर पूजा बोलती है कौन है वाँ? सामने आओ, मैंने पुचा कौन है वाँ? और तुम मेरे घर के अंदर कैसे आए? बताओ मुझे तभी चुडैल पूजा के सामने आ जाती है चुडैल को देखकर पूजा बहुट डर जाती है और डर से धर धराते होए होटों से बोलती है को न तुम और यहां मेरे घर में क्या कर रही हो तुने मुझे नहीं पहचाना मैं तेरी मौथ हो और यहां तुझे मारने के लिए आई हूँ इतना बोल कर चुड़ैल पूजा का गला दबा कर उसे मार देती है और अगले दिन सुभा चुड़ैल पूजा मैडम का रूप लेकर स्कूल में जाती है और क्लास रूम में पहुँचकर बच्चों से बोलती है तो सभी बच्चे टेस्ट देने के लिए तयार है येस मैम जिसके बाद सभी बच्चे टेस्ट करके टेस्ट पेपर चुड़ैल के पास जमा कर देते है उसी वक्त लंच की बेल बच्चती है और चुड़ैल क्लास रूम से बाहर चली जाती है तभी क्लास के सारे बच्चे हाथ धोने बाहर जाते है लेकिन रोहन और चिंटू क्लास में ही रुख जाते हैं और बोलते हैं चलो फिर से हमें मौका मिल गया तेस्टी तेस्टी खाना खाने का जल्दी से बच्चों के लंच बॉक्स निकाल कर उनका सारा खाना खा जाते हैं ओ बाई जल्दी जल्दी निकालते हैं और मुझे तो सोनाली का ही लंच बॉक्स चाहिए आज वो खाने में हलवा पूरी लाई है तु अकेले नहीं मैं भी तेरे साथ हलवा पूरी खांगा इतना बोलते ही रोहन सोनाली का लंच बॉक्स खोलने लगता है तभी क्लासरूम में चुडैल आ जाती है और उन दोनों से बोलती है तुम दोनों सोनाली का लंच बॉक्स चोरी करके खा रहे हो नहीं मैं ये तो हमारा लंच बॉक्स है तभी चुडएल अपने असली रूट में आकर बच्चों को धंकाते हुए बोलती है तुम्हारी सजा ये है कि अपसे मैं तुम्हारा लंच बॉक्स खाया करूँगी और हर रोज तुम लोगों को भूगे रहने की सजा मिलेगी इसके बाद भी अगर तुमने अपनी हरकत नहीं सुधारी तो मैं तुम लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ूँगी जिसके बाद चुडएल हर रोज रोज रोहन और चिंटू का लंच बॉक्स खाया करती थी ऐसे ही एक दिन की बात है उस दिन राहुल नाम का लड़का एक दूसरे स्टूड़न का लंच बॉक्स छीन कर खाने लगता है और उस बच्चे को डाट कर वहां से भगा देता है तबीव वहां पर चुडएल आ जाती है और अपने असली रूप में आकर बोलती है तो तुम भी बुरे स्टूड़न्स में से एक हो अब मैं तुमें भी वही सजा दूँगी अब कल से मैं तुम्हारा भी लंच बॉक्स खाया करूँगी और तुम भूखे रहोगे और खबरदार तुमने मेरी ये सच्चाई किसी को बताने की कोशिश की तो उसका अंजाम ब खाया करती थी लेकिन एक दिन रोहन इन सब चीजों से बहुत परिशान होकर राहूल और चिंटू से बोलता है आखिर का हम कब तक इस चुड़ेल टीचर को अपना लंच बॉक्स के लाते रहेंगे अब हमें कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा हाँ रोहन सही कहा तुने लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं हमारी बात पर कौन यकीन करेगा हम तो स्टूडेंट हैं और वो चुड़ेल टीचर मेरे पास एक तर्कीन है कल जब हम तीनों चुड़ेल टीचर को खाना देंगे तब हम कैमरे में वो सब कैद कर लेंगे और अभिशेक सर को दिखा देंगे शायद वो हमारी कुछ मदद करें अगले दिन राहुल कैमरा ओन करके क्लास रूम में रख देता है तबी वहां चुड़ेल अपने असली रूम में आकर उन तीनों बच्चों का लंच बॉक्स खा कर वहां से चली जाती है जिसके बाद वो तीनों बच्चे वो वीडियो अभिशेक सर को जाकर दिखा देते है तबी अभिशेक सर स्टाफ रूम में जाकर पूजा मैडम का बाल पकड़ कर उन से बोलता है कौन हो तुम और क्यों ही स्कूल के बच्चों का लंच खा रही हो बताओ मुझे तबी चुड़ेल अपने असली रूप में आकर बोलती है तो उन बच्चों ने तुम्हें मेरा असली सच बता ही दिया हाँ मैं चुड़ेल हूँ बुरे वो नहीं बुरी तुम हो अब बताओ मुझे तुम क्यों बच्चों को परेशान कर रही हो मुझे बुरा कहने से पहले तुम मेरी दर्द भरी दास्ता सुन लो गुरीन लैन पब्लिक स्कूल था जहां गुन-गुन पढ़ा करती थी गुन-गुन पढ़ने में बहुत ही इंटेलिजन थी और बहुत शांत स्वभाव की थी उसके इसी सिधेपन का फायदा स्कूल के कुछ बच्चे उठाया करते थे एक दिन जब लंच के वक्त में गुन-गुन खाना खाने जाही रही होती है तभी रॉकी बोलता है आज तु हमें भोग लगाई बिना ही खाना खा रही है तु कैसे भूल गई कि तेरे लंच बॉक्स पर सिर्फ मेरा अधिकार है अब दे अपना दिब्बा और चल निकल आसे हर रोज तुम लोग मेरा लंच बॉक्स खा लेते हो और मैं भूकी रह जाती हूँ प्लीज आज तु ऐसा मत करो आज मेरा जनम दिन है अच्छा तो आज तुमारा जनम दिन है फिर तो हम सरूर खाना खाएंगे क्योंकि तुम आज कुछ अच्छा ही लेकर आई होगी जिसके बाद रोकी और मॉन्टी गुन-गुन के हाथ से लंच बॉक्स छीन कर खाने लगते हैं तब ही गुन-गुन रोते हुए पूजा मैडम के पास जाती है और उनसे बोलती है पूजा मैडम रोकी और मॉन्टी हर रोज मेरा लंच बॉक्स का सारा खाना खा लेते हैं और आज भी उन्होंने यही किया ये तुम क्या बोल रही हो गुन-गुन रुको मैं अभी उनकी डाट लगाती हूँ तुम भी चलो मेरे साथ इतना बोलकर पूजा मैडम और गुन-गुन क्लास रूम में जाते हैं तब ही पूजा मैडम रोकी और मॉन्टी से बोलती है क्या तुम दोनों ने गुन-गुन का लंच बॉक्स चीन कर खाना खाया है नई मैम हम तो अपना खाना खा रहे हैं आप देख सकते हैं मैम गुन-गुन जूट बोल रही है उल्टा इसने हमारा खाना चीन कर खाया है और इसने हमारे इखलाफ आपके पास जाकर शिकायत कर दी ये मैं क्या सुन रही हूँ गुन-गुन तुमने इन बच्चों का खाना चीन कर खाया है और जूटे शिकायत करने मेरे पास आ गई तुम तो बहुत अच्छी बच्ची थी न और अब तुम भी जूट बोलने लग गई नहीं मैं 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 सच बोल रही हूँ मैं जूट नहीं बोलती चुपो जाओ और बंद करो अच्छे बनने का ड्रामा निकल जाओ मेरी क्लास से बाहर पूरे क्लास रूम के सामने हुई बेज़ती को गुन-गुन बरदाश्ट नहीं कर पाती और स्कूल की छट से कूट कर अपने जान दे देती है तबी स्कूल का प्रिंसिपल गुन-गुन के घर पर कॉल करके बोलता है जिसके बाद गुन-गुन की माँ दोड़ते हुए स्कूल पहुंचती है और अपनी बेटी की मौत का सदमा बरदाश्ट नहीं कर पाती और वो भी वही मर जाती और तभी से मेरी आत्मा यहाँ पर भटक रही है और मैं हर उस बुरे और लाची स्टूडेंट का लंच खा जाती हूँ जो दूसरों को परिशान करते हैं मैं मानता हूँ तुम्हारी बेटी के साथ बहुत गलत हुआ लेकिन उसे किसी ने नहीं मारा बलकि उसने आत्मत्या की है फिर भी मैं माफ ही मांगता हूँ अपने स्कूल वालों की तरब से हमें माफ कर दो अब तुम यहां बच्चों को परिशान करना बंद करो तुम भी तु एक मा हो और एक मा कभी भी बच्चों का बुरा नहीं सोच सकती अब तुम यहां से चली जाओ अब शेक सर की बात सुनकर चुड़ैल को अपने की यह पर पश्टावा होता है और वो बोलती है हाँ तुम सही कह रहे हो मैं बदले की भावना में कुछ जादा ही बह गई थी और संसार के नियमों को तोड़ने लगे अब मैं बाता करती हूँ मैं यहां किसी भी स्टूड़न को परिशाद नहीं करूँगी और यहां से हमेशा के लिए जा रही हूँ तुमने ट्यूशन का होमवर्ग पूरे क्यों नहीं किया अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी ताकि अगली बार से कोई भी बच्चा मेरे ट्यूशन में और देखते ही देखते क्रदीप एक भयंकर भूत में बदल जाता है जिसकी बड़ी बड़ी लाल आखें, काले दांत और लंबे नाखोन थे अपने सर को भूत बनता देख सोनू डर से थर-थर कापने लगता है और उसके माथे से पसीना छूटने लगता है तब ही वो अपने कपकपाते होटों से बोलता है इतना बोलते ही प्रदीप सुनू का गला दबा कर उसे मार देता है और फिर से इंसान ही रूप ले लेता है ऐसे ही अगली शाम भी प्रदीप बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रहा होता है तब ही चिंकी और मोनू ट्यूशन में आते हैं और प्रदीप उने देख कर बोलता है आ गई दोनों नमूने वो भी इतनी लेट आये हो कहां थे दोनों इतनी देर से जल्दी बताओ सर वो मैं चिंकी का वेट कर रहा था इसी की वज़ा से मुझे आने में देर हो गई ठीक है मोनू तुम जाकर अपनी सीट पर बैठो और चिंकी तुम मुझे ये बताओ कि तुम क्या कर रही थी क्या तुम्हें पता नहीं शामिट तुम्हें ट्यूशन आना होता है सर वो मेरे नोट बुक गुम हो गई थी उसी को ढूनने के चकर में लेट हो गई कोई बात नहीं अब तुम दोनों लेट आये हो तो मैं तुम्हें घर लेट ही भेजूँगा अब जाकर बैठो और चल्दी से मुझे अपना होमवर्ग चेक करवाओ ठीक है सर जिसके बाद प्रदीप चिंकी का होमवर्ग चेक करके फिर से बच्चों को पढ़ाने लगता है थोड़ी देर बाद सबी बच्चों की चुट्टी हो जाती है लिकिन प्रदीप मौनू और चिंकी की चुट्टी नहीं करता और वो दोनों वहीं बैठ कर पढ़ने लगते हैं तभी प्रदीप को प्यास लगती है और वो पानी पीने किचन में जाता है अपने सर को जाता देख चिंकी बोलती है जिसके बाद वो दोनों बच्चे रूम से बाहर जाकर गार्डन में कागस का हवाई जहाज बनाकर उडाने लगते हैं तब ही रूम में प्रदीप आता है और उन दोनों को रूम में ना पाकर बाहर जाता है और उन्हें खेलता हुआ देखकर गुस्से से आग बबूला हो जाता है और बोलता है तुम दोनों ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया मुझे गुस्सा दिलाकर अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ इतना बोलते ही प्रदीपिक भैंकर भूत में बदल जाता है भूत को देखकर दोनों बच्चे डर जाते हैं तब ही डरते हुए चिंकी बोलती है भूत सर हमें माफ कर दीजे हम फिरसे ऐसी गलती नहीं करेंगे तुम शुरू से ही बोलती आई हो कि सर हम फिरसे ऐसी गलती नहीं करेंगे लेकिन फिर भी तुम नहीं सुदरती इसलिए मैं तुम दोनों को माफ नहीं करने वाला तुम्हें मरना ही होगा इतना बोलकर भूत उन दोनों का गला दबा कर उन्हें मार देता है ऐसे ही वक्त बीटता है और फिर एक दिन गीता अपने दोनों बेटो आदर्श और मोहित को लेकर प्रदीप सर के ट्यूशन पहुँचती है और उनसे बोलती है नमस्ते प्रदीप जी अब मेरे दोनों बेटे नालायक और निकम में हैं इनका पढ़ाई में बिलकुल मन भी नहीं लगता है इसलिए मैं चाहती हूँ कि आद से आप इन दोनों को पढ़ाईए अब आप इनकी चिंता करना छोड़ दे मैं देखता हूँ ये कैसे नहीं जिसकी बाद गीता अपने दोनों बच्चो को छोड़ कर वहां से घर चली जाती है और प्रदीप उन्हें बैट कर पढ़ाने लगता है लेकिन मोहित और आदर्ष पढ़ने की जगा नोटबुक में जीरो काटा बना कर खेलने लगते हैं ये देखकर प्रदीप को बहुत ग भागने लगते हैं तभी भूत उन दोनों को पकड़ लेता है और उनका गला धबाने लगता है तभी आदर्ष चीखते हुए बोलता है ये तो किसी बच्चे के चीखने की आवाज है क्या प्रदीप किसी को मार रहा है? जिसके बाद मोहन खिड़की से अंदर जाक कर देखता है और अंदर के नजारे को देखकर हक्का बक्का रह जाता है और बोलता है इतना बोलकर मोहन दर्वासा तोड़ कर ट्यूशन के अंदर घुश जाता है तभी मोहन को देखकर प्रदीब बोलता है तो तुम्हें मेरा रास पता चली गया अब मैं इन बच्चों के साथ तुम्हें भी मार डालूँगा और अपने इस रास को तुम्हारे साथ ही यही दफन कर दूँगा मैं तुम्हारे आगे विंती करता हूँ तुम इन दोनों मासुम बच्चों को छोड़ दो और क्यों तुम इन दोनों को मारना चाहते हो इन्होंने तुमारा क्या विगा रहा है ये बच्चे बच्चे नहीं होते बड़ों के भी बाप होते हैं और क्या बोला तुमने इन्हें मासूम ये मासूम नहीं शैतान है हम बड़े इन्हें बच्चा समझ कर इन्हें माफ कर दें ये हमारी सबसे बड़ी भूल है ऐसे ही उस दिन उन बच्चों ने मेरी हंस्ती खेलती जिन्दिकी उचार दी इसलिए मैं इन्हें नहीं छोड़ूँगा, मार दूँगा किन बच्चों ने, क्या हुआ था तुमारे साथ, मुझे बताओ रुखो, मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ ये बात कुछ समय पहले की है एक दिन प्रदीप अपने ट्यूशन में सभी बच्चों का टेस्ट ले रहा होता है तभी वो देखता है कि रौशन और आर्यन टेस्ट में नकल मार रहे हैं ये देखकर प्रदीप को गुस्सा आता है और वो उनसे बोलता है जिसके बात प्रदीप उन दोनों को डंडे से मारने लगता है और उन्हें ट्यूशन में डाट कर घर भगा देता है रौशन और आर्यन रोते हुए अपने घर पहुँचते हैं उनको रोता हुआ देख उनका पिता देवराज ठाकुर उनसे बोलता है क्या हुआ मेरे लाल को? क्यों तुम दोनों इतना रो रहे हो? किस की हिम्मत हुई जिसने तुम्हें मारा? पापा वो प्रदीप सर ने ट्यूशन में हमारी बहुत बेशती की और उसने हमें बहुत मारा पापा अब आप प्रदीप को छोड़ना मत उस प्रदीप की इतनी हिम्मत जो उसने मेरे लाल को हाथ लगाया अब देखो मैं उसका हश्र क्या करता हूँ जिसकी बाद देवराज ठाकूर अपने दोनों गुंडों को लेकर प्रदीप की ट्यूशन पहुचता है तब ही उसके दोनों गुंडे डंडे से मार मार कर प्रदीप की जान ले लेते हैं तब ही से मेरी आत्मा यां बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती है और जो बुरे बच्चे होते हैं उन्हें मौत के घाट उतार देती है मैं मानता हूँ तुमारे साथ गलत हुआ लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि ये कहा का कानून है जो बच्चों की गल्दी पर उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाए क्या उन्हें सुधन्य का मौका नहीं दिया जा सकता है बताओ मुझे तुम भी तो एक सिक्षक हो ना फिर एक सिक्षक बच्चों की जान कैसे ले सकता है मोहन की बात सुनकर प्रदीप को अपने किये पर अफसोस होता है और वो बोलता है जिसके बाद मोहन पुलिस को सारी सच्चाई बता देता है और पुलिस देवराज ठाकुर को गिर्फतार करके जेल में डाल देती है और प्रदीप की आत्मा को शान्ती मिल जाती है गाउ में रहने वाली 12 वर्ष ये कोमल पढ़ने में बेहत तेज तर्रार और होशियार थी जिस कारण कक्षा की तमाम अध्यापक गण उसे खूब सराते थे उसके घर की हालत कुछ खास न थी उसका एक मात्र सहारा उसकी मा गंगा थी जो काफी मेहनत करके चार पैसे जोड़कर उसे पढ़ा लिखा रही थी कोमल पढ़ने में अपना पूरा ध्यान लगाती थी पर एक दिन वो उदास होकर अपनी मा से कहती है मा स्कूल के सभी बच्चों के पास रंग भी रंगे सुन्दर स्कूल बैग है सिवाए मुझे छोड़कर मुझे ये छोला लेकर स्कूल जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है बिटिया अपनी मा को थोड़ा वक्त दे मैं तुझे बाकी बच्चे से भी सुन्दर सा स्कूल बैग खरीद दूंगी अभी तेरी मा के हाथ पैसा नहीं है पिटिया आर्थिक तंगी के अभाव से जूज रही गंगा कोमल को समझा बुझा कर स्कूल के धरवाजे तक छोड़ाती है कोमल जैसे ही क्लास रूम में पहुँचती है तो कुछ बच्चे उसका मजाग बनाते हुए कहते हैं अरे अरे देखो दोस्तों देखो जोला चाप बाबा चले आ रहे हैं चलो बाबा को थोड़ी भीक्षा दे दी जाए क्योरी बिखारन तेरी मा के पास इतने भी पैसे नहीं है क्या कि तुझे एक स्कूल बैक दिला सके इसका ये सड़क छाप जोला बूड़ी एकदम पुराने जमाने कर लगता है ऐसा जोला मैंने तपस्वियों के कंदों पर देखा है जो अलोक निरंजन कहते हुए बिक्षा मांगते फिरते है सभी बच्चे उसका हो मजाक उड़ाते हैं ये देख कोमल फूट फूट कर रोते हुए कहती है तुम लोग हमेशा मेरा मजाक क्यों उड़ाते हो पढ़ने के लिए जोला हो ये स्कूल बैग क्या फर्क पड़ता है इसके पास स्कूल का बस्ता नहीं है इसको क्लासरूम से बाहर का रास्ता दिखाओ सभी बच्चे मिलकर उसको कक्षा से बाहर निकाल देते हैं और कोमल रोते हुए घर आ जाती है उसकी मा गंगा पैसे जोड़कर उसके लिए एक स्कूल बैग खरीद लाती है और कोमल तयार होकर स्कूल जाते हुए कहती है स्कूल चले हम अब मेरे पास भी स्कूल बैग है वो भी सबसे संदर कोमल जैसे ही क्लासरूम में कदम रखती है सभी बच्चे उसके स्कूल बैग को एक टक निहारते रह जाते हैं और वो कहती है तुम सभी के चेहरों के तोते की उड़ गए तेरा स्कूल बैग तो बढ़ाई प्यारा है खबरदार जो मेरे स्कूल बैग को किसी ने चूने की है मत भी की तो पढ़ाई खत्म करके कोमल अपना स्कूल बैक टांग कर जैसे ही स्कूल के में गेट पर आती है तो उसकी मा गंगा सड़क पार्क उसका इंतजार कर रही होती है तभी कोमल चलती सड़क पर दोरती हुए उसकी तरफ भागती है और उसको बचाने के चक्कर में गंगा को हलकी चोट लग जाती है फिर कोमल हडबडी में अपना बस्ता वहीं छोड़कर अपनी मा के पास जा कर कहती है मा तुम ठीक तो हो ना फिर दोनों घर आजाते हैं और थोड़ी देर बाद गंगा कहती है बिटिया तेरा स्कूल बैग नजर नहीं आ रहा है कहा है कोमल दोर कर उसी रास्ते पर पहुँच जाती है जहां चारो तरफ एक दमसन नाटा होता है और वो स्कूल बैग घर लाकर उसे एक कोने में रख देती है आधी रात जब उसकी नीद खुलती है तो वो देखती है कि स्कूल बैग घर में इधर-उधर सैर कर रहा है और वो कहती है टीचर नी तो कहा था कि बैग निर्जी वस्तू होती है पिर ये चल फिर कैसे रही है मा, उठो मा, उठो मा आवाज सुनकर गंगा उठ जाती है और कहती है आधी रात को क्यों उल्लो की तरह जाग रही है मा, अभी मैंने अपने बैक को चलते देखा कैसी बाते कर रही है, बैक कैसे चल सकता है, सोजा, तेरा वहम होगा बिस्तर पर गिरने के साथ दिन भर की ठकी हारी गंगा की आँख लग जाती है और वो खराटे भरने लगती है पर कोमल के नींद जैसे उड़ चुकी थी तभी वो कहती है ये मा के तगड़े खराटे मेरे कानों में ढोल मंजीरों की तरह तबाही मचा रहे हैं ऐसे तो मेरे कान फट जाएंगे क्या करूँ फिर कोमल अपने बैक की तरफ देखने लगती है तभी बैक के अंदर से एक आवाज उसके कान में पड़ती है बसता है तैयार हो जाओ मिरे यार चलो चले स्कूल चले आवाज तो मेरे स्कूल बैक से आ रहे है मा उठो ना मा कोमल के जग जोडने बर गंगा आँख मलते वे उठकर कहती है तेरे अंदर चमगादर की आत्मा सवार हो गई है क्या क्यों आधी रात को बराबर मेरी नींद खराब कर रही है स्कूल पैक के अंदर से किसी के आवाज आ रहे है सुभा सवेरे सड़क से चल कर बस्ता लेकर निकले हम चलो चले स्कूल चले आओ आवाज गंगा के कानों में पड़ती है और दोनों के सिच्ची बिट्टी कुल हो जाती है और वो डर कर पडोस में रहने वाले हरिया को बुला कर अपने घर ले आते हैं और हरिया कहता है डरो नहीं मैं देखता हूँ हरिया जैसे ही स्कूल बैक खोलता है एक बच्ची चुडैल बैक से बहा निकल कर से हम अब मैं तुझे मार कर तेरे खून से अपने स्कूल बैक की कॉपी के कूरेदे बन्नों पर रंगाई करूंगी हरिया डर के मारे धर धराते वह कहता है चुड़ेल, चुड़ेल, हाँ, मेरा क्या होगा मुर्गी क्या चाने अंडे का क्या होगा लाइफ बनेगी या तब इपे फ्राई होगा पर मैं तुझे बिना फ्राई की ये कच्चा चबा जाऊंगी डरी सहमी गंगा अपनी बेटी को उठा कर गाओं की लोगों का दर्वाजा खट-खटा कर सबको इकठा कर लेती है पर चुड़ेल हरिया को मार कर बस्ते में घुसकर उसका आकार लेकर चुड़ेल बनकर बाहर निकल कर करती है चलो सबकी सब बहुत का चैप्टर पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ कोई नहीं बचेगा मैं सबको मार कर तुम्हारे मांस और खूद से रंग बिरंगे कलर बनाओंगी और अपने स्कूल बैग में भायल लोगी अरे ये तो किसी बच्चे की भूत नहीं लगती है के मारे मेरा दिल तो आधा हुआ जा रहा है जब डर सता है तो आल इस वेल बोलना चाहिए बड़ा कंफ्यूजर है ये अंग्रेजी में पटर पटर बोलना कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है शोल लेक्षन का कुछ पता नहीं चुडैल बच्ची की भूतनी हड़कंप मचा कर कई लोगों की लाशे बिच्छा देती है तब ही कोमल कहती है तेरा वर्षिय अनुपमा अपनी मा सविता के साथ एक गाउं में रहती थी आज सुभा वो जैसे ही स्कूल जाने के लिए तयार हो रही थी तब ही सविता कहती है अनुपमा देख तो बिचिया तेरी मा तेरी ले क्या लाई है अरे वाँ मा आप मेरे ले नया स्कूल बैग लाई है शुक्रिया स्कूल जाने में देरी हो रही है मैं चलती हूँ अनुपमा खुशी के साथ नया स्कूल बैग टांग कर जूमते हुए स्कूल चल पड़ती है पर सड़क पार करते हैं वाकते गाड़ी उसको बेरहनी से कुचल देती है और उसकी आत्मा उस स्कूल बैग में कैद हो जाती है और उस रोज तुम मुझे दिखाई थी और जब तुम अपना बस्ता सड़क पर भूल आई थी तो मैंने ही अपना भूतिया स्कूल बैग वहाँ छोड़ दिया था जिसे तुम अपने घर ले आई तुमारी मौत सड़क दुरगटना थी उसमें किसी इंसान का कोई कुसूर नहीं था ये इंसानी बात मेरे शेतानी खोपड़ी से बाहर है मैं तुम सब को मार कर तुमारे खून से मौत की होली खेलूगी अरे भूतिया तितलिया चली जा हमारे गाउसे सबसे पहले इस खुज़त बुढ़े को ही जिन्दगी से रेटायर करती हूँ चुड़ैल के कहर से सभी को बचाने के लिए कोमल दोड़ कर जलती हुई लकड़ी लाकर चुड़ैल के भूतिया बैक पर फेक दिलती है और चुड़ैल कहती है चुड़ैल दड़पते हुए जल कर राख हो जाती है और भूतिया स्कूल बैक का किस्सा हमेशा के लिए खत्म हो जाता है